हलो फ्रेंट्स मैं संपला कुल करनी आपका स्वागत करती हूँ मेरे चैनल टेक टॉक्स में इस वीडियो सेरीज में मैं आपको ट्री डेटा स्ट्रक्चर पढ़ा रही हूँ इस current video session में मैं आपको pre-order binary tree traversal explain कर रही हूँ जिसका introduction मैं इस video session में देने वाली हूँ उसके detail examples, solved examples, उसके algorithms मैं एक-एक करके एक-एक video session में देने वाली हूँ content को जाने से पहले मैं आपको request करती हूँ कि अगर अब तक आपने मेरे चैनल को subscribe नहीं किया है तो please मेरे चैनल Tech Talks को subscribe कीजिए और bell ringing रखिए तो चलो देखते हैं tree traversal सबसे पहले क्या होता है tree आपको पता होना जरूरी है अगर आपको tree के बारे में ज्यादा जनकरी चाहिए तो मैं यहाँ पे shortcut link provide कर रही हूँ right up corner पे तो आप देख सकते हो कि tree data structure क्या होता है तो सबसे पहले हम देखते हैं कि non-linear data structure जो tree data structure है वो non-linear data structure होता है तो अगर हमारे पास non-linear data structure है तो उसे traverse करने के लिए बहुत सारे तरीके होते हैं तो वो कौन-कौन से होते हैं आपको अगर data structures के types के बारे में ज़्यादा जनकरी चाहिए तो भी आप यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे मैं right up corner पे link flash कर रही हूँ जिसमें आपको समझ में आयेगा different types of data structure, linear data structure, non-linear data structure और उसके examples क्या-क्या होते हैं अगर आपको different tree travelsals के बारे में जानकरी चाहिए तो भी मैं थोड़ी देर बात यहाँ पे right up corner पे सारी link provide कर रही हूँ तो आप थोड़ा right up corner पे भी ध्यान रखिए वहाँ पे मैं shortcut links provide कर रही हूँ तो देखते हैं कि कौन-कौन से तरीके होते हैं जिससे हम non-linear data structure traverse कर सकते हैं तो सबसे पहले हम देखते हैं कि basically दो types होते हैं दो ways होते हैं दो तरीके होते हैं पहले उसको बोलते है depth first traversal technique और second technique को बोलते है breadth first traversal technique नाम ही इसके suggest करते हैं कि depth first traversal technique जो होता है वो depth में जाके traverse करता है breadth first traversal technique जो होता है वो breadth के हिसाब से, level की हिसाब से traverse करता है ये सारी चीजे in detail मैंने introduction to three traversal वाले वीडियो में explain की हुई है आप उसको देख सकते हो यहाँ पे हम देखते हैं कि depth first traversal के फिर से तीन subtypes होते हैं जो की होते है pre-order traversal, in-order traversal and post-order traversal यहाँ पे इनके short ways दिये हुए हैं जिस sequence में वो ordering और traversing करने वाले हैं तो n stands for root node, l stands for left child or subtree and r stands for right child or right subtree तो n, l, r where n जो होता है वो आपका root node होता है तो pre इसका मतलब है सबसे पहले, left और right से पहले हमारा अगर root node होता है तो उसको हम pre-order traversal बोलते हैं root node की position अगर हमारी बीच में होती है, in-between होती है left and right child के बीच में अगर होती है, तो उसको हम in-order बोलते हैं और post-order में root node की position सबसे last में होती है सबसे last मतलब left and right subtree के बाद होती है, तो यह हो गए आपके depth first traversal और breadth first traversal जो की level-wise traverse करते हैं तो यहाँ पे हम focus करने वाले हैं, depth first traversal का पहला वाला टेकनिक जो होता है pre-order traversal, जिस पे हम root node को सबसे पहले process करेंगे उसके बाद हम left को जाएंगे और उसके बाद हम right को जाएंगे तो यहाँ पे फिर से मैंने वही चीज़े explain की है, बट यहाँ पे थोड़ा सा detail में लिखा है वहाँ पे n, l, r रिखा था, यहाँ पे मैं root left, right लिख रही हूँ r, l, r हम यहाँ पे लिख नहीं सकते क्योंकि r से confusion हो सकता है short form में इसलिए root node को हम represent करते है, root node, so n, हम short अगर लिखना है तो n लिखते है, तो सबसे पहले हम देखते है कि pre-order traversal क्या होता है इस video session में पे pre-order traversal पे focus कर रही हो तो चलो start करते है pre-order traversal, देख सकते हो आप यहाँ पे मैंने n, l, r रिखा है n stands for root node, root का r अगर मैं यहाँ पे लिखती तो आपको confusion हो जाता कि r माने root या right इसलिए मैंने root node को यहाँ पे n में represent किया है, l, left child, r, right child तो root node, left child and right child, यही pre-order का sequence होता है यही दिखाने का मैं यहाँ पे कोशिश कर रही हूँ, तो सबसे पहले हमें root traverse करना है फिर left child को जाना है, और left child होने के बाद हमें right child को जाना है यही हम कैसा कर सकते हैं, यहाँ पे मैं in short आपको बता रही हूँ तो सबसे पहले हमें root से start करना है, कौन सा भी traversal हो, हमें root से ही start करना है root से हम travels करना start करेंगे सिर्फ हमें sequence जो है ये वाला sequence हमें बताते रहेगा कि process हमें root node कब करना है अगर ये pre-order है इसका मतलब कि हमें root node सबसे पहले process करना है left or right child से पहले इसलिए हम root node को पहले process कर लेंगे उसके बाद हम check करेंगे कि left child अगर है तो हम left को जाएंगे फिर उसको फिर से root node बना के root node को process करेंगे यही process हम continue करेंगे अगर हमारे पास left child हर एक root node का available है उसको होने के बाद हम फिर से रेखेंगे कि उसको right child है अगर है तो उसको हम फिर से root बना के फिर से left check करेंगे अगर नहीं है तो फिर से right को चेक करेंगे अगर दोनों process हो चुके है तो हम मान लेंगे कि हमारा tree reversal खतम हो चुका है यही सारी चीज़े मैं आपको in detail explain करूंगी बट next slide पे अभी आप यहाँ पे मैं short में आपको explain कर रही हूँ कि अगर मैरे पास यह चोटा वाला tree है जहाँ पे root node है और उसका एक single left child है और single right child है तो यहाँ पे जो मैं sequence follow कर रही हूँ root node left and right वो यूज करके हमें हमारा tree कैसे traverse करना है तो सबसे पहले हम root से start करेंगे कौन सा node root node है तो A तो A मैंने process कर लिया उसके बाएर हम आगे जाके उसका left child है क्या check करेंगे हाँ left child है तो हम left child को root बना के उसको process कर लेंगे क्योंकि left child को फिर से उसका left child नहीं है तो हम उसको ही root बना के उसको process कर लेंगे यहाँ पे आप देख सकते हो कि वो मैंने process कर लिया है अभी B का राइट चैल्ड है, वो भी नहीं है, तो फिर से मैं root को जाके, root के right child को जाओंगी और उसके बाद right child को process करोंगी, तो right child हमारा हो गया C, तो C हमारा अभी currently root node हो गया, उसका left child है, नहीं, उसका right child भी नहीं है, तो सबसे पहले pre-order है इसलिए हम सबसे पहले उसको process कर लेंगे C को और फिर उसके बार हम चेक करेंगे C का left child है नहीं है C को right child है वो भी नहीं है तो हम यहाँ पे stop कर लेंगे और यहाँ पे आप देख सकते हो कि आपने तीनो node process कर लिये है अभी यही सारी चीज़े in detail मैं आपको बता रही हूँ तो हम root से start करेंगे root को start करने के बाद सबसे पहला हमारा काम है root को process करना process करना मतलब display करना क्योंकि traversal technique जो होता है वो display के लिए use होता है mostly display अगर हमें करना है तो हम traversal के साथ हम tree code display कर सकते traversal के बहुत सारे applications है जिसमें से पहला application है कि हमें अगर tree display करना है तो हम traversal के मदद से कर सकते हैं तो यह pre-order traversal है इसके लिए हमें सबसे पहले root node को process करना है तो यहाँ पर अगर root node से आफ start कर रहे हो तो यहाँ पर root node को process करना है process करने के बाद हमें चेक करना है कि उसको left child है या नहीं अगर left child है तो हमें step down होना है नीचे जाना है left child को मतलब हम left child को जाके फिर चेक करेंगे कि वो left child जो है वो उसको हम खुद को root node बना के फिर से ये process execute करेंगे अभी ये left child ही root node बन गया है तो left child को फिर से हम process कर लेंगे क्योंकि root node को सबसे how to process करना है फिर उस left child जो अभी currently मेरा root node है उसको हम check करेंगे कि उसका left child है या नहीं अगर यहाँ पर फिर से हम देखते हैं कि उसको root node वनाना है process करना है और हमें left child check करना है अभी मान लो currently कि मेरे उस left child को फिर से left child नहीं है अभी current root node को left child नहीं है तो हमें उसको छोड़ देना है अभी आगे चेक करना है कि उसको right child है या नहीं मान लो कि उसको right child है तो हमें उसके right child को step down होना है उस right child पर जाना है और उसको फिर अभी root बनाना है root बनाने की बाद फिर से यही process करनी है जो कि फिर से यह root बन जाएगा हमें root को process करना है उस node को current जो अभी root node है जो पहले right child था उस root node को process होने के बार हमें फिर से उस root node का left child है या check करना है अगर वो है तो हमें step down होना है left child पे अगर नहीं तो फिर से हमें right child को check करना है यही process हमें repeatedly perform करनी है जब तक हम पूरा tree traverse नहीं कर लेते हैं तो यह सारी चीज़े में आपको एक example के साथ explain कर रही हूँ मान लो मेरे पास यह वाला tree available है जिसका root node है 10 10 को दोनों child available है left child and right child बट 20 को उसका left child available नहीं है सिर्फ उसका right child है तो हम देखते हैं कि यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं तो यह algorithm हमें क्या बोलता है यह tree traverse हमें sequence क्या बोलता है कि सबसे पहले root node को traverse करना है और process करना है उसके बाद left को जाके उसको root बनाना है उसको traverse करना है उसको process करना है सारे left होने के बाद हमें right को जाना है उसको root node बनाना है और उसे process करना है right को जाने के बाद भी फिर से हमें check करना है कि उसका left है या नहीं नहीं तो right है या नहीं अगर दोनों भी नहीं है इसका मतलब हमें वहाँ पे stop करना है तो चलो यही process हम one by one step by step देखते हैं तो पूरा tree हमें पहले consider करना है by considering this 10 as a root node अगर मेरा 10 root node है तो उसका left child है 10 उसका right child है 40 तो सबसे पहले हमें root को process करना है root को process करना है आपको एक शिस ध्यान में रखने हैं कि इस example में जव जो root node में process कर रही हूँ उसका color में change करने वाली हूँ जिससे आपको पता चल जाएगा कि कौन-कौन से node यहाँ पर process हो चुके है visited है और कौन-कौन से remaining है और हम कौन से sequence में जा रहे हैं वो भी आपको पता चल जाएगा यहाँ पर नीचे मैं आपको traversal भी दिखा रही हूँ जो की हर एक root node को process होने के बाद हम यहाँ पर वो node डिस्पले कर रहे है तो यहाँ पर आप देख सकते हो तो सबसे पहला मेरा node 10 यहाँ पर डिस्पले हो चुका है अभी मेरी step 2 क्या है आप revise कर सकते हो step 2 root node को process करने के बाद हमें कहा पर जाना है उसके left child को जाना है तो मैं यहाँ पे left child को जाओंगी अभी step down सबसे पहले हमें चेक करना है कि left child है या नहीं तो हमारी इस case में left child है तो हम step down जाएंगे नीचे जाएंगे यहाँ पे आप देख सकते हो हम नीचे आये हैं और फिर ये वाला tree हमें consider करना है sub tree क्योंकि अभी currently मेरा root node जो है वो 20 है तो जो highlighted portion है ये वाला sub tree हम अभी consider करने वाले है तो हमारा ये node root node बन जाएगा अभी root node बनने के बार हमारा पहला काम क्या है तो हमें root node को process करना है तो यहाँ पे हम process करने है root node को उसका color change हो गया और उसको हमने display भी कर लिया अभी उसके बार हमारा next काम क्या है next हमारी step है उसको left child है या नहीं वो हमें check करना है तो आप यहाँ पे देख सकते हो 20 को left child नहीं है तो हमें ये step skip कर देना है हमें next step पे जाना है कि अभी current जो root node है उसको red child है या नहीं step down होना है तो ये मैंने sub tree का portion remove कर लिया हम यहाँ पे step down हो रहे और अब भी मेरा current जो root node है वो है 30 इसलिए मैंने इस sub tree को highlight कर लिया आप यहाँ पे रेख सकते हो कि 30 जो है वो root node हो गया है इसलिए सबसे पहली step मेरी होगी root node को process करना तो processing मैंने यहाँ पे कर लिया और मैंने यहाँ पे root node को display कर लिया अभी उसके बाद next step क्या होती है कि हमें left child है या नहीं वो check करना है तो यहाँ पे left child है इसलिए मैंने यह step down करके इस node पे मैं आ गई और यह node मैंने अभी current root node बना लिया current root node बनाने के बाद यह मेरा हो गया subtree subtree होने के बाद फिर से हमें क्या करना है हमें 50 को root node कंसिडर करके उसको सबसे पहले process कर लेना है तो यहाँ पे मैंने इस node को process कर लिया मैंने यहाँ पे उसको display भी कर लिया अभी अगली step क्या है कि मैं यहाँ पे उसका left child चेक करूँगी तो यहाँ पे आप देख सकते हो उसको left child नहीं है तो हमें यह step skip करनी है हमें आगे जाके third step पे चेक करना है 50 को current root node को right child है या नहीं उसको भी right child नहीं है तो मैंने यह skip कर लिया अभी दोनों हो गए है left भी नहीं है right भी नहीं है तो हमें अभी क्या करना है अभी आपको धान से सुनना है कि next step अगर यह situation है तो हमें क्या करना है इस situation में हमें फिर से 50 का जो parent node था उसको फिर से root node बनाना है क्योंकि आप इस sub tree में देख सकते हो कि सिर्फ left sub tree 30 का left sub tree traverse हुआ है अब तक उसका right sub tree traverse करना बाकी है तो फिर से हमने 30 को root node बना लिया और 30 का उसका खुद का root node processing हो चुका है left भी processing हो चुका है तो अगली step हमारी क्या है 30 को right child है या नहीं वो हमें चेक करना है तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि 30 को अगर right child है तो हमें उसको step down करना है तो मैं यहाँ पे आ गई 60 अभी मेरा currently root node हो गया और अगर मेरा 60 अभी root node है तो सबसे पहली step में दी है to process the root node तो यहाँ पे मैंने 60 को process कर लिया 60 को process करने के बाद मैंने यहाँ पे 60 को display भी कर लिया अभी root node होने के बाद मेरा next step क्या है कि उसका left child है या नहीं वो check करना है तो चलो देखते हैं उसको left child है या नहीं 60 को left child नहीं है तो हमें यह step skip करनी है 60 को right child है या नहीं 60 को right child भी नहीं है तो हमें यह step भी skip करनी है अभी फिर से वो ही वाला situation हो गया है जहां तक कि 60 का सवाल है हमने दोनों left और right दोनों चेक कर लिए है जो कि यहां पे available नहीं है तो हमें क्या करना है हमें फिर से back जाना है अभी आप 20 पे जाके 20 पे जाके कोई फाइदा नहीं है क्योंकि 20 का right sub tree यह already traverse करके हो चुका है अभी हमें 10 को root node बनाना है आप यहां पे देख सकते हो अभी फिर से मेरा ये whole वाला tree हमें consider करना है क्योंकि 10 का left sub tree तो हो गया है 10 का right sub tree अभी भी बाकी है तो हमें 10 को अभी root node बनाना है उसको root node फिर से बनाने के वाई हमें फिर से वो process नहीं करना है क्योंकि आप यहां पे देख सकते हो 10 को process कर चुकी हुँ मैं इसलिए मैंने यहां पे आपको color change दिखाया है कि 10 हमारा process हो चुका है क्योंकि यह था pre-order traversal pre-order में सबसे पहले हमने root को ही process किया हुआ है उसका left भी process हो चुका है और अभी बारी है उसके right subtree की तो हमें check करना है कि उसका right subtree available है तो हाँ 10 का right subtree available है तो हमें step down होना है right child को जाना है और फिर हमें 40 को root node बना के अगली वाली process complete करनी है तो यहां पे 40 यह subtree हमें गंसिलर करना है जिसमें से 40 हमारा root node है तो इसलिए हमें 40 का process करना है 40 को मैंने यहाँ पे display कर लिया फिर 40 को check करना है कि उसका left child है नहीं है 40 का left child 40 का right child है 40 का right child भी नहीं है और यहाँ पे आप देख सकते हो कि मेरा पूरा tree traverse हो चुका है मेरे सारे node traverse हो चुके है और pre-order traversal जो है वो आप यहाँ पे देख सकते हो कि अगर दिया हुआ tree मुझे pre-order पे traverse करना है तो मेरा sequence मेरा ordering ऐसा होगा कि start करते है root से उसके left child को जाते है फिर 20 को हम process कर लेते है उसके left child available नहीं है तो उसके right को जाते है तो 30 root node बन जाता है तो हम 30 को यहाँ पे display कर लेते है उसके बाद 30 के left को अगर present है तो जाते है और उसको root node बना के उसको display कर लेते है ये भी हो गया 50 और 30 का left हो गया तो अब ये right को जाते है right child available है तो 60 को root node बना के उसको भी process कर लिया 60 को भी left child कोई भी नहीं है तो back में जाके 10 को root node बना के 10 के right को light sub tree को traverse करते है तो 40 हमारा root node बन गया और उसको भी process मैंने कर लिया अभी सारे node process हो गया है तो मेरा traversal है 10, 20, 30, 50, 60 and 40 तो इस तरह से आप कोई भी अगर tree आपको दिया हुआ है तो आप pre-order में उसको traverse कर सकते हो अगले वाले video session में मैं आपको और 2-3 example explain कर रही हूँ जिससे आपको ये सारी चीज़े एकदम clear हो जाएंगी तो आपको बहुत easy जाएगा कौन सा भी अगर tree आपके पास हो तो वो pre-order में traverse करने के लिए तो I hope आप लोगों को ये सारी चीज़े जो मैं आपको पढ़ा रही हूँ वो सारी समझ में आ रही है आप सारे को thank you आपने मेरा video देखा, पढ़ा, सुना अगर आपको video की content अच्छे लगते है तो please like करना ना भूलिए comment देना भी ना भूलिए यहाँ पे मैं आपको subscription link प्रोवैड कर रही हूँ प्लीज मेरे चानल को अगर आपने subscribe नहीं किया है तो subscribe कीजिए और उसके साथ-साथ मैं अगले video का shortcut link यहाँ पे प्रोवैड कर रही हूँ और इस video series का playlist भी आप लोगों के लिए मैं यहाँ पे प्रोवैड कर रही हूँ तो stay tuned with tech talks thank you friends